आशा करता हूँ आप साब बहुत अच्छे होगे मेरा नाम ऐसे दान तरब नहीं होता है स्टेडी ग्लोस पे आपका बहुत बहुत सभागत है आज मैं अपनी one of the favorite किताब का review करूगा किताब अप तो थोड़ा सा वक्त कम मिलता है वैसे जादा तर किताबे मैंने पढ़ी ही हुई है लेकिन अभी भी जो अच्छी किताबे आती है मैं टाइम निकाली लेता हूँ पढ़ने का तो आज हम बात करेंगे सेपियन्स की सेपियन्स किताब की जो मेरी one of the favorite रही है ये किताब मैंने चार साल पहले पढ़ी थी और ये किताब ने मेरा दिमाग भूमा दिया था मैं बहुत सारे sources जब भी मैं history cover करता हूँ यहां से लेता हूँ इस किताब में मानव जीवन का इतिहास बताया है ये किताब बताती है कि हम कहां से चले और अभी कहां है और कहां जाएंगे युवल नुवा हरारी जो कि मेरे favorite writer है कुछ भी आता है अगर उनका interview भी आ रहे तो मैं नहीं शोड़ता बहुत intellectual है Israeli writer है उन्होंने basically तीन उनकी best selling किताब रही या किताब आद मी best selling है ये सबसे शांदार किताबों में से एक है homo dudes की आने वाला इंसान कैसा होगा वो भी मैंने पढ़ी है और 21st question from 21st century बहुत ही शांदार किताब है उन दोनों का भी review में लियाऊंगा अगर आप चाहेंगे तो उन दोनों का भी review में लियाऊंगा किताब आपको पते हैं कि हर दिन हम एक review लाते हैं मैं तो लाही रहूँ रवी सर लाते हैं ठीक है तो Sapiens के किताब review की बात करेंगे देखें ये किताब जो है ये वैसे तो बहुत लंबी किताब है लगबग 400-400 पेच की किताब है जब भी मैं किताब पढ़ता हूँ तो मैं कभी pages नहीं देखता आपको पता है और कभी pages देखने नीचे अगर आपने pages देख लिए तो आपके दिमाग को नहीं कहा बहुत बड़े, बहुत जादा pages मैं जुड़ जाता हूँ किताब पढ़ने के सबसे अच्छा तरीका यह कि आप उसे जोड़ जाईए ठीक है और ऐसे तो आपको पता ही चल जाता है जैसे मेरा किताब पढ़ने का तरीका यह है कि अगर कितनी भी चाहे bestselling भी किताब हो अगर मैं पढ़ रहा हूँ और शुरुवात के pages में मुझे interest नहीं आया मैं शुरुवात बीच और overview के लिए last में पढ़ता हूँ तो अगर माल लिजे कि मुझे interest आ गया ठीक है दो-तीन दिन में शुरुवात के दो-तीन दिन के मतलब जो अगर किताब में अगर माल लिजे कि 10% किताब में मैंने पढ़ी वो interest आ गया तो मैं उसको continue करता हूँ वनना फिर मैं उसको continue नहीं करता हूँ वैसे मैं review देख लेता Goodreads पे आप review देख सकते हैं कोई किताब पंडे से पहले जैसे cinema के लिए IMDB है किताबों के लिए Goodreads है तो ये किताब की हम बात करेंगे और इस किताब क्योंकि लंबी बहुत है तो मैं संक्षित और review लेकि आऊँगा मैं आपको बताओंगे इस किताब में बिसलिए बोला क्या गया है राइटर क्या कहते है यूवल नोवा हरारी क्या कहते है यूवल नोवा हरारी का एक इस किताब में optimistic approach है इंसानों को लेके बहुत optimistic approach है लेकिन बहुत ज़्यादा जिस चीज को हमको लगता है कि यह बहुत बड़ी है उस चीज को यूवल नोवा हरारी पीछे कर देते है जैसे agriculture यह सबसे शांदार part है इसका agricultural revolution यह इतना शांदार है आपको लगेगा कृशी बहुत बड़ी है लेकिन यहाँ यूवल नोवा हरारी ने इस पे तंज कसा है कि कृशी बहुत अच्छी नहीं है बलकि यह विवादास्पत है इस पे कोई कह नहीं सकते है अच्छी है के नहीं है अब देखिए क्योंकि हम इसकी बात कर रहे हैं और मैं संक्षित रिव्यू लेकि आ रहा हूँ अगर आपको proper रिव्यू देखना है चाक्टर वाइस अगर आप चलना चाते हैं तो यह शांदार book summary आपको कुकू FM पे मिल जाएगी आप जो मैं किताब का रिव्यू कर रहा हूँ आप पूरा चाक्टर वाइस 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 पूरा चाक्टर वाइस आप सुन सकते हैं इसको कुकू FM पे book summary के form में कुकू FM की बात करें तो भारत का यह सबसे शांदार सबसे बड़ा audiobook platform है साड़े 4 plus ratings made in India app और सबसे बड़ी बात है कि यह पूरे साल का subscription बहुत ही कम दामों पे देते हैं coupon code SGS आपको use करना है आपको instant 50% off मिलेगा शुरुवात के 200 users के लिए यह offer है और believe मानिये दोस्तों best selling books और एक और चीज़ आपको बता दो homo deuce की मैंने बात की वो भी किताब का review available है आपको पता है उस किताब की भी वो किताब भी आपको कुकु FM पे मिल जाएगी और वो किताब भी आप सुन सकते हैं तो Yuval Nova Harari की दो किताबे आपको मिल जाएगी तो चलिए हम आते हैं आप अपनी किताब पे तो सबसे पहले यहाँ पे बात की गई है मैं Yuval Nova Harari बोलता है कि इनसान जो है इनसान जैसे साड़े तेरा अरब साल पहले Big Bang हुआ और इनसान एक लाग साल पहले homo sapiens यहाँ पे आए तीन चीजों ने इनसान के इतिहास को बदल के रख दिया कौन सी? Cognitive The Cognitive Revolution जो आता है जो हमारी सोचने की शम्ता है जो कि 70,000 साल पहले डिवलप हुई हमारी सोचने की शम्चा ने सब कुछ बदल दिया फिर Agricultural Revolution की बात करते है क्रिशी क्रांती जो की 10,000 साल पहले आई जिसको Neolithic Revolution बोला जाता है क्योंकि मैं खुद भी इतिहास का छात्र हूँ और आपको पताईए कि मैंने लगबग 4,000 से ज़्यादा बायाग्राफीज और इतिहास पे लेचर्स लिये है तो मेरा personal मानना ये है कि ये नियोलेटिक revolution यहाँ पे agricultural revolution बताते है बहुत ही आशान शब्दों में ये इतिहास को डिफाइन करते है तो agricultural revolution ने मानव इतिहास को बदल दिया कैसे बदल दिया क्योंकि agricultural revolution से ही सब कुछ शुरू हुआ अभी तक क्या था इंसान इस किताब में ट्राइटर बताते है यूवल नुवा हरारी hunter और gatherers था और यूवल नुवा हरारी ये भी बताते है कि वो trait अभी भी हमें है अभी भी हमें hunting और gathering का आप देखिए इंसान जादा तर इंसानों को सबसे जादा घूमना पसंद है yes hunting का वो instinct अभी भी हमारे अंदर है यहाँ पे बताते हैं कि memory memory इंसान की जो memory है जो वो अपने पूरवत से लेके आ रहा है बहुत बढ़िया आज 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 को मीटा काने का शौक है हमारे पूरवत को भी मीटा काने का शौक था आपको पता है वो traits हम कैरी कर रही है है ना वो information PD दर PD जो है वो कैरी होती जारी है और कितने भी modern हो जाए लेकिन आज भी हम में hunting और gathering वाले गोड़ है agricultural revolution ने कैसे पहले अच्छा पहले cognitive revolution की बात करते है cognitive revolution में देखिए सबसे पहले यहाँ पे बात की गई कि हमने हमारे अंदर सोचने की शम्ता आई हमारे अंदर जब सोचने की शम्ता आई तो हमने बाकी प्रजाती हो देखिए इनसान के साथ और भी थे homo sapiens थे साथ हूमो नियंडर्टल्स थे homo radensis थे बहुत सारे प्रजाती आते हैं लेकिन हमने उन सब को खतम किया यूवन नोवार अरी बताता है कि जहां पे भी इनसान जाता है यह negative context में बताता है कि वहां पे वो सब कुछ खतम कर देता है जहां पे भी इनसान जा रहा है humo sapiens जा रहा है तो हम यह देखते हैं कि हमने सोचने की कला डेवलब की हमने बात करने की कला डेवलब की हमने सोचा हमने domestication शुरू किया हमने agriculture किया हमने जानवरों को domesticate किया हमने resources का अपने लिए इस्तिमाल किया नहीं यही यह वल नवाहरारी कहते हैं कि भाईया आपने resources को पालतू नहीं, resources ने आपको पालतू बनाया है, agricultural revolution में, तो जब हमने सोचना शुरू किया, वैसे वैसे हम आगे बढ़े, वैसे वैसे इतियास में हम आगे बढ़े, पहले क्या होता था, कि बहुत बड़े बड़े जीव जनतू होते थे, फिर global warming हुई, global warming से बरफ पिगली, मार्ग रास्ते के मार्ग खोले और इसी सोचने की तक्नीक से, क्योंकि हमने जानवर को observe किया, और वही जो जानवर नहीं करते थे, और वही observation से हमने उनका शिकार किया, और हम एक जगा से दूसी जगा पे गए, और वो शिकार जो था, वो पीडी दर पी हमने आग डेवलप की, हमने कम्यूनिटी में रहना डेवलप किया, हमने इनसानों और चिंपैंजियों में यहाँ पे फर्क बता है, जानवरों में, कि हम में क्या फर्क है, और दूसरे में क्या फर्क है, हम कम्यूनिटी में रह सकते हैं, क्योंकि हम सोच रहे हैं, तो अगर अगर कोई stranger भी आता है उसके हमला नहीं करेंगे आप share के पास जाएए वह आपे हमला कर देगा लेकिन इंसान हमला नहीं करेगा इंसान उसको उसके बारे में सोचेगा उसको welcome करेगा यही हमको अलग करता है और इसी लिए हम आगे जा रहे हैं तो यह cognitive revolution बहुत ही important रहा है ठी है यह चीज है agricultural revolution की यहां पर बात की गई है agricultural revolution देखिए यहां पर agricultural revolution युवल नोह हरारी क्या बता रहे समझ में मुझे इस किताब में समझ में नहीं है कि उनका मत क्या है वो कहना क्या चाले एक तरफ वो बोड़ रहे है कि agricultural revolution बहुत ही बढ़िया रहा दस हजार साल पहले य gathering हम एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे लेकिन अब हम रुग गए हमने wheat हमने गेहूं उगाया जो कि बहुत लोगों के लिए पर्याप पिपा लेकिन इस चीज में time लगता है इस चीज में time लगता है इस चीज में वक्त लगता है खेती में वक्त लगेगा आपको तुर तोर कर रहे थे अब सब कुछ थम गया अब सब कुछ रुख गया और खेती करनी हमने शुरू की अब जब खेती करनी हमने शुरू की तो हमने क्योंकि खेती के लिए आप होजार चाहिए हमने औहजार बनाए आईरनेज ब्रॉंजेज सिवलाइजिशन हमने जानवरों को जादा कुछ मिला नहीं क्योंकि इंसान पूरी तरीके से खेती पर निर्भर हो गया यह ठीक वैसे ही है कि आप जैसे समझते हैं कि आप पैसा कमाएंगे सब कुछ बढ़िया है लेकिन जब आप उस लेवल पर पहुंचते हो तो आपको पता चल रहा है भाई या लोन चल रहा है ना तो यहाँ पे एक तरीके से एगरी कल्चर ने यहाँ पे पाल्तू बनाया है फिर यहाँ पे यह भी बताया है कि अब हुआ क्या कि एक बहुत बड़ा मैदान योवल नो अहरारी बताते हैं जो बहुत बढ़िया था जंगल था लेकिन आप उसको साफ करना शुरू कि है क्योंकि आबादी बढ़ने लगी जहां आब हमको खाना ढूंडना परता था वहाँ पे खेती लेकिन सबसे बेस्ट बताते हैं क्योंकि हुआ क्या कि आप खेती करके आप सब का पेट भर सकते थे और यही से कम्यूनिटी डेवलप्मेंट भी शुरू होता है है ना तो य गुसरा रेवलुशन आए 10,000 साल पहले इसने क्या किया इसने इंसान इंसानों ने बहुत सारे अल्टरनेटिवस ढूंड लिये और खेती से रिलेटेड अल्टरनेटिव कहा रहा हूं खेती से रिलेटेड जो है बहुत सारी चीज़ें करनी शुरू कर दी जैसे हतियार्त उन्होंने बनाई बनाई साथी साथ उन्होंने सोसाइटीज भी बनाई लोगों को चाहिए लोगों को ट्रेन भी किया and the most important social bifurcation भी शुरू हुआ लीडर्शिप आई कि एक लीडर है सबको देखेगा खाना चाहिए ना खाना चाहिए और expansion चाहिए दूसरे community से हमने इंटराक्ट करना शुरू किया कि चलो तुम भी खेती कर रहे है आजाओ तुम भी हमारे साथ आजाओ तो एक तरीकेशा expansion शुरू हुआ ठीक है social structure जैसे अब division शुरू होता है कि जो सबसे निचला तपका है वो खेती करेगा जो उसका proceeds आएगा वो व्यापार के लिए काम आएगा व्यापारी जो है जो पैसा है को वो राजा को देंगे यानि कि social structure और इन खेतों को in lands को protection भी तो चाहिए तो सेना समझ रहे हैं ना ब्रा और एक उपर वाला तपका है जो rule करता था निचला तपका क्या करता था वो उसकी सारी बाते सहता था यानि कि एगरी culture को एक तरीके से जिम्मदार बताया जा रहा है ये जो social problems हुई ये जो दिक्कते हुई ठीक है तो ये चीज़ है उसके बाद तीसरा तीसरा जो यहाँ प पारी बताते हैं कि धर्म बहुत important रहा है ideology और धर्म एक ही चीज़ है लेकिन धर्मों ने लोगों को बांधा है cultures की बात करते हैं अब यहाँ पे culture की बात culture की कैसे बात अब जैसे समाज आ गया है ना खेती के बाद settlements बने empires बने तो उनको बांध के रखना था तो culture बनाया है particular culture बनाया है सबके लिए culture एक rules and regulations थे कि आपको ये rule regulation इसी हिसाब से चलना पड़ेगा वरना आप आगे नहीं जा सकते वरना आपको problem कर देंगे वरना आपको बर्खास तो हरी चीज़ का reason दे है ये rules and regulations की तरह काम किया वरना तो हम फिर hunting और gathering पे चले जाते हैं क्यों वही होता ना तो आपको particular rules and regulations के तहता हम बांध रहे हैं religion भी वही था religion भी वही था religion भी एक social contract की तरह योवल लोहरारी बताते हैं कि यहां पे पेड़ पौदो को जैसे हिंदोिसम में nature को पूजा जाता है और बदले में हम nature से सारी चीज़े ले रहे हैं यानि कि हम आपकी पूजा करेंगे और जो आप फल दे रहे हो हम लेंगे हम आपके पानी का use करेंगे और नदी की बदले में हम पूजा करेंगे समझ रहे हो यह चीज है ideology की बात की गई है यहां पे ideology बड़ी important रही ideological perspective से ideology और religion को यहां पे same ही बताया वैसे तो ideological perspective से यहां पे जिसकी जो सोच है ठीक है वो उसी चीज़ को follow करेगा पैसे money बड़ा important रहा है यहां पे money का development बताया है money का इतिहास कि पहले क्या था देखिए agriculture डेवलप हुआ market में products है अब उसके बाद product का lending शुरू होता है ठीक है अब यह product आप कैसे पहले बार्टर सिस्टम था exchange rate जिसको बोलते है exchange कि मेरे पास मान लिजे कि दो मेरे पास दो बोरी गेहूं है लेकिन मुझे गेहूं मेरे बहुत जादा है घोडा दीये टिया लेकिन यहां पर problem आई कि value कितनी है क्या दो बोरी गेहूं से आप घोडा खरी सकते हो सकता हुए उसका दस बोरी हो तो बोरी गेहूं से गोड़ा हो तो वो value तो इसी लिए सिक्के है कॉडियां आई सिक्कों का प्रचलन शुरू रूब हुआ तांबे, चांदी, सोने के सिक्षे फिर करेंसी आई, यहाँ पे बताते हैं कि 90% जो पैसा है वो तो खाली बोलने पे है पैसा है कि एक ट्रस्ट है भाई कागजी तो है, मैं आपको दे रहा हूँ बस एक ट्रस्ट है कि इसकी वैल्यू है उससे आप कुछ भी चीज़ खरीद सकते हो खरीद तो आप चीजी रहे हो न, आप पैसा कमारे क्यों खराब कमारे हो, material wealth खरीदने के लिए, घर खरीदने के लिए फोन खरीदने के लिए तो खरीद तो आप बही चीज़ रहे हो फिर उसके बाद scientific revolution में बहुत important चीज़े कि यहाँ पे microscope के बारे में बताया गया है हमने observe किया, हम बदले लेकिन जब microscope का development हुआ तो चीज़े एकदम से बदल गई science ने हमको आगे बढ़ाया है 500 साल का revolution अब homo sapiens तो last chapter end of homo sapiens के बारे में ही बात करता है लेकिन homo sapiens end क्योंकि देखिए, जो जैसे जैसे विज्ञान आगे बढ़ा, हमारे पस नहीं तकनीकी आई और हम आगे बढ़े, हम लगातार आगे बढ़ते रहे विज्ञान ने हमको बहुत सारे possibilities दी विज्ञान से capitalism भी आया steam engine जब आया तो steam engine ने कितने सारे उद्द्यों को को खोल दिया अब जैसे यहां पे बताया जा रहा है कि ये revolution, industrial revolution युवल नौहरारी बताते हैं, वो steam engine से शुरू हुआ और उसी industrial revolution से यूरोप को बहुत ज़दा ताकत मिली और यूरोप को इतनी ताकत मिली कि उसमें सामराज फैला दिया अपना और वो सामराज यतना ज़दा फैल लिया कि आज भी भारत में आप European culture देखते हैं एशिया में भी European culture देखते हैं ये चीज है इंसानों को एक ऐसी force बोला गया है कि जो जहां पे भी जाएगा सोचे का observe करेगा और दिमाग से वो चीज़े खतम करेगा Yes Capitalism के बारे में बताएगे हैं आपे कि वही Industrial Revolution से Capitalism आया अब ये जो Capitalism था यहां पे यूबल नोवा हरारी बताते हैं कि Capitalism ठीक है लेकिन इससे inequality भी तो बढ़ रही है घरीब और घरीब होता जा रहा है अमीर और अमीर होता जा रहा है बताते हैं कि पहले के जमाने में क्या था कि जो राजा थे वो बहुत ही उल्टा सीधा spend करते थे किसान बचाता था लेकिन आज उल्टा है जो lower तपके के लोग है वो खूब खर्च कर रहे है लेकिन उद्योग पती पैसे पे जादा ध्यान दे रहे है ठीक है scientific revolution ने पूरी दुणिया बदल दी मतलब समझी कि expansion दुगनी तेजी से हुआ फिर इसको ये permanent revolution बोलते है permanent revolution है कि ये लगातार होता ही रहा है ठीक है यहाँ पे science और empire एक साथ मिलते हैं science ने empires को जनम दिया iron age civilization जब loha develop हुआ तब सारे के सारे empire पूरी तरीके से expand हुए तगडे से expand हुए क्यों और उसके बाद there was no looking back iron science में iron की discovery सबसे important रही है सबसे important रही है iron की discovery जब loha develop हुआ आज भी सब कुछ लोहे सही बनता है बड़ी-बड़ी machine ने लोहें से बनती है है ना और फिर यह industrial revolution और आब यह बता रहे है permanent revolution है यह लगातार चलता ही रहेगा आज कोई भी योगाल लोह रारी बताते कि आज जो 27 साल पहले आप अपने माबाब से पूछे कि 27 साल पहले क्या था दुनिया बिलकुल अलग और आगे आने वाला 27 साल जो 2050 तो दुनिया और अलग हो जाईगी यानि कि जो development हमने 2000 साल में नहीं देखा वो हम 50 सालों में देख रहे हैं thanks to science तो ये तीन important revolutions की इस पूरी किताब में बात की है और इसी revolutions को उन्होंने समझाया है ठीक है ये मैंने संक्षप्त रूप में आपको पूरी किताब के बारे में बता दिया एक-एक point के बारे में बता दिया ठीक है और जैसा कि मैंने बताया अगर आप इस किताब को और अच्छे से जानना चाहते हो chapter wise चलना चाहते हो देखे मेरे लिए chapter wise चलना ये किताब बहुत ही बड़ी है तो एक से दो घंटे मुझे पता है कि मैं कोई भी किताब का जब review करता हूँ तो आदे गंटे करता हूँ लेगिन ये किताब बहुत बड़ी है और ये किताब पे मैंने बहुत हरे lectures लिए है तो ये किताब संशिक्त रूप में इस चीजों पर बात करती है ठीक है मुझे comment box में बता है कि और कौन से किताब है जिसका आपको जिसका review चाहिए फिलाल ये किताब chapter wise book summary के form में आप कुकू FM पर सुन सकते है जो कि सबसे बड़ा audiobook platform है coupon code यूज करिए SGS50 50% off मिलेगा description comment box में लिंक दिया है उस लिंक को click करिए play store पे जाएंगे वहाँ से आपको download करिए और शांदार content का फाइदा उठाइए Thank you so much